कि नमस्कार दोस्तों कैसे आप सब मैं हूँ आपका दोस्तनीस देखे दोस्तों हमारे पास ये एक पैकट पहुचा हुआ है जिसमें मैंने कुछ जो है इस्टाबेरी के पौधे मंगवाए हुए हैं दोस्तों ये हमारे हीमाचल प्रदेश सोलन डिस्टिक से आए हुए हैं औ आफ़े मेरा जो पिछला experience था वह बहुत सबसे अच्छा experience था तो इस साल मैंने फिर से कुछ strawberry के पौधे मंगवाए हुए हैं क्योंकि लास्टियर मैंने तीन मैंने मेरे दोफे बचे थे तो मुझे मैंने सोजा की इस तो इस बार में और बार देखित दास प्लांट और खाते भी हैं दोस्तों मैंने जो यह प्लांट्स जो मंगवाए हैं तो आप देखिए जो इन्हों ने इसकी पैकिंग की हुई है बहुत अच्छे तरीके टेप पकाईदा लगा करके कुछ भी खराब नहों अभी तक चली हमारी ओपनिंग जो हमने देखा है वह अच्छी थी और वाव पेपर के अंदर रेखी इन्होंने जो इसको रखा हुआ है और डिबबे में आपकी कुछ भी नहीं है सारा कुछ इसी में ही है पेपर को भी नों ने बहुत अच्छे तरीके से पैक किया हूआ है तो चली हम इसे घिड़ और गपन करते हैं जो इन्होंने टेप ल तो देखे दुस्तों जो यह प्लांट्स नश्री नेसे न में ुपिलान्ट मिलते हैं उनसे तो दूस्तों बहुत ही अच्छी है और अगर रेट की बात करूं तो हमें पड़े हैं 20 रुपीज पर प्लांट के हिसाब से पड़ा है और इन्हों ने हमें total 11 पौदे देखी इन्हों ने हमें यहाँ पर भेजे हैं जो दिख रहे हैं हमें 11 पौदे दिख रहे हैं देखें जो उनका packing करने का तरीका इन्हों निकाल करके बहुत जाधा सी कोपीड़ में पर लगा कर वेजा है जिस से का यह पौदे Вам बहुत अच्छे तरीके से मिले इन्हों नकी ना तो रूट कोई बहुत जज़ादा डामेज्ज हुई है और ना ले देखिन के लेफ लीफ कि आपको हमारी प्लांट कैसे लगे तो फिर मिलेंगे टाटा बाइबाइबाइब